डिक्टेशन स्टार्ट होगा पांच सिकेंड बाद स्टार्ट अधियच महोदै सबसे पहले मैं अपनी माननिये कारेकारी पार्षद महोदै का दिन होनी बजट भासड दिया है और अपनी नीतियों की घोटडा की है उसके बारे में उनको ह्रदे से बधाई देना चाहती हूँ मैं यह नहीं कहती की कोई क्रांतिकारी परिवर्तन लाना चाहता है यह बजट लेकिन मैं यह भी देखती हूँ की यह बजट जो है धीरे धीरे गती से समझवाद की ओर बढ़ता जा रहा है अपनी नीति से यह भूतकाल और बरतमान दोनों को एक कड़ी में मिला कर हमें उज्वल भविश्य की ओर ले जाता है ऐसा मुझे कहना है यह भांसड इस भांसड को पढ़ने से की इसमें हमारा कोई भी बर्ग समाज का ऐसा नहीं है जिसे अच्छूता छोड़ा गया हो क्योंकि भारत वर्ष एक क्रिसी प्रधान देश है और ए मैं यह समझती हूँ कि इस बजट के दवरान यह पूरी तरह से कोशिस की गई है कि ग्रामिल अर्थ बिवस्था को जिसे हम अर्थ बिवस्था की रीढ भी कह सकते हैं उस धाचे में उस रीढ की हड़ी को और भी ससक्त बनाने का पूरी तरह से प्रितन किया गया है हमारे ग्रामिल भायों के लिए जो कोशिस की गई है इस बजट के अंतरगात वह उनको सिचाई के लिए कुवे गाओं में उनके लिए पकी सनके जिससे उनके खेत और घर दिल्ली के साथ जोडने की कोशिस की गई है जितनी भी इसमें बेवस्था की गई है उससे ग्रामिल भायों को बड़ी भारी सहायता मिलेगी उसके अतिरीक्त ग्रामों उद्योग के द्वारा जो रोजगारी का प्रबंध किया गया है उससे भी ग्रामिल अर्थ ब्यवस्था को एक बहुत बड़ी सहायता मिलेगी पैराग्राफ चेंज मैं इनका ध्यान इस ओर दिलाना चाहती हूँ कि जहां तक सिच्छा का संबंध है इस बजट में कोई विशेश प्रावधान नहीं किया गया है मैं यह नहीं कहती कि सिच्छा के दवरान ज्यादा अस्कूल न खोले जाए पर हमारी यह निती होनी चाहिए कि भले ही इस्कूल थोड़े खोले जाए पर सबसे बड़ी अविशक्ता इस बात की है कि सिच्छा की निती में परिवर्तन की ज्यादा अविशक्ता है क्योंकि हम प्रजात अंत्र में रहते हैं प्रजात अंत्र को अगर हमें सफल बनाना है तो सबसे पहले हमें ऐसे नागरिक चाहिए जिन्हें अपने अधिकारों और अपने कर्तब्यों का भली भाती ज्यान हो सिच्छा की बर्तमान निती से हम अपने अधिकारों के प्रती ज्यादा सजग होंगे और करताबियों के प्रती बिल्कुल